भारत की धार्मिक राजधानी के तौर पर विक्सित हो रही श्रीडाम जन भूमी आयोध्याधाम में विश्व अस्तरीय सुविधाएं भी डवलप की जा रही है इसी के चलते आयोध्या में ब्रह्मकुंड के पास एक टेंट सिटी बनाई गई है ब्रह्मकुंड का इलाका जो कि सर्यू नदी के बिलकुल समीफ है और एक बड़ी टेंट सिटी का निर्मार जो है किया जा रहा है और आपको हम आगे तस्वीरों में ले चलकर दिखाते हैं क चाहे ओम हो स्वस्तिक हो कमल हो शंक सूर्य चक्र धनुष अगर आप देखें तो सब कुछ आपको तस्वीरों में नजर आएगा और इसी तरह से यह पूरी बड़ी से में टेंशिटीव डेवलब की गई है यह उम्मीद जताई जा रही है कि अयुद्या में तक्रीबन जो है वो ना सिर्फ 22 जनवरी को मौझूद रहेंगे उसके बाद जो है लाखों लोग की भीड रोजाना पहुचेगी और जिनको जिनके ठैरने के लिए जिनके लिए विश्रस्तरिये सुविधायें सभी की जरूरत आगे पढ़ेंगे हम आपको दिखाते हैं कि किस तरह की सुव टीक होटल में जाएं किसी होटल में जाएं तो जिस तरह का डाइनिंग एरिया होता है वैसा ही डाइनिंग एरिया यहां पर आप देखें डवलप किया गया है पुरे बुफे का जो इंतिजाम है वो आपको तस्वीरों में नजर आ रहोगा इसके साथ ही आपको वाश में यहाँ पर सीधे सर्यू नदी के किनारे से जो है ठंडी ठंडी हमाएं जो हैं उसका आनन भी यहाँ पर आए जो शरधालू है जो आध्या में ना सिर्प दरशन के लिए आएंगे बलकि जो साथी साथ परेटन के लिहास से आएंगे उनको भी इस तरह की सुवधाओं का फ जो कमरे हैं वो कैसे होंगे मैं आपको एक बार तस्वीर ले चलकर अंदर भी दिखा दूँगा आपको यह बाहर का हिस्सा दिखा टेंट का अब अंदर लेकर चलते हैं प्रॉपर जो है वह एक मजबूत सॉलिट प्लेटफॉर्म बेस पर जो है इसको बनाया गया है लेकि के बाद आप कमरे का यह खुबसूरत जो है अंदर का व्यू देख सकते हैं इंटीरियर जो है बहत बहतरीन तरीके से सजाए गया है आपके लिए दो चेर्स हैं चुकि यह दो यात्रियों के ठहरने के लिए होगा कुर्सियां है बैड प्रूपर प्रॉपर जो है इसमें सा जा सकता है बड़ा ही खुबसर तरीके से इसका जो बाथिंग एरिया वह भी डवलप किया है काफी बड़ा एरिया अगर आप देखें यहां पर दिया गया हमोमन जो आप होटेल में जाते हैं उनमें जो वाश्रूम होते हैं वो इतने बड़े एरिये में नहीं होते हैं तस्वीरें यह बताती हैं कि अब आध्या की तस्वीर सिर्फ इस बात से नहीं बदल लई है कि यहां पर चोड़ी सड़कें और बड़ा इंफ्रस्ट्रक्चर होगा बलकि तस्वीर सबसे सुंदर यह होगी कि इतने आधुनिक और खूबसूरत कमरे जो हैं वो आध्या में सर्यू नदी के किनारे एक ट्रेंट सिटी में होंगे जिसका आनंद आपने देश के कई हिस्तों में लिया होगा लेकिन अध्या में यह पहली बार होने जा रहा है